गुट मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाव यू? आई थिंक यू आर वेरी फाइन आट यूर प्लेस तोड़ी आम गॉइंग टीच यू हिस्ट्री आवर टॉपिक दर रिवाल्ट अफ एटी सैवन इस गॉइंग ओन ओकी इसमें क्या था? सभी जो रिवल्स थे इन्होंने सभी ने एक यूनिटी बना ली थी कि अब कुछ भी हो जाए हमको ये वाला जो रूल है इसको खतम करना है ठीक है? इसके चलते हैं अब जो शिकायते थी दर्द था इन रिवेल्यंस का तो वो दर्द था वो जुड़ गया प्रिंस के साथ में जुड़ गया तालुदार के साथ में पीस जैंट और स्पॉय मज़े सभी लोगों के साथ में गदर्द जुड़ गया यानि कि सभी अब एक दूसरे के ये सपोर्टर बन गए और सभी मिलका मज़े सब भूल गए कि तालुदार ने हमारे उपर क्यात्यचार किया है राजा ने हमारे उपर क्यात्यचार किया ये सारी चीज़े भूल कर ये अब इस काम में लग गए कि अब बन को ये खतम करना है और ये भी मानने लगए कि ये जो पीपल थे जो अंग्रे यूरोपियां जो थे इन्होंने हमारी उन सभी चीजों को आहत किया है परेशान किया जिनकी हम वैल्यू करते थे रिस्प्रेक्ट करते थे जिनको हम अच्छा समझ थे थे ठीक है अच्छा अब इसकी बज़े से के ट्रेडिशनल लॉयल वर्ग जो थे 1857 के रिवर्ड के साथ में जुड़ गए आवद जो था उसमें कुछ और जादा था यहां पे दा रिवर्ड बिकम एन एक्सपेशन अफ पॉपुलर रिजिस्टेंट इन एड एलियन ओर आवद दूसरे एरिया के अलावा जो भी रिजिस्टेंस चला था विद्रो चला था ऑप्रेशन चला था आवद में कुछ अलग था क्यों था इसके पीछे देखते हैं क्योंकि यहां पे अनेक्सेशन डिस्प्लेज नॉट जस्दा नवाब यहां पे जो नवाब से जो सब्दा ले ली गई थी वो सिरफ नवाब से नहीं ली थी नवाब जैसे आपने पिस्टे टॉपिक में बताया था कि यह जो राजा जब डिस्प्लेज किया जाता है तो राजा के अलावा उसके कोड में पार्टिसिपेट करने वाले डिफरेंट टायप के जो पीपल्स होते हैं वो भी इफेक्ट इफेक्टेड होते हैं इस चीजों से तो जब नवाब साब का शाषन चला गया तो उनके शाषन जाने के बाद में वहां के जो तालुदार थे वो भी लाचार हो गए थे ठीक है अच्छा उनकी जो कंट्री साइड में यानि कि पूरे एरिया में आवद के जो तालुदारों के जो फोर्ट्स थे उनकी जागिरें वगेरा थी जिन जागिरों पर वो सुरू से कंट्रोल करते आ रहे हैं शाषन चलाते आ रहे हैं बिटी सर्स के आने के बाद में बिटी सर्स ने उनको गलत बता दिया वो जो फोर्ट वगेरा बना रखे थे उनकी स्टेट वगेरा थी जो कई वीडियों से चली आ रहे थी और इसी तालुदार प्रोफेशन की वज़े से इन्होंने बड़े बड़े फोर्ट वगेरा बना रखे थे इनको बहुज़दा रिस्पेक्ट दी जाती थी सौसाइटी में और यह जो रिस्पेक्ट है वो नवाब की वज़े से भी दी जाती थी अगर यह नवाब को रेगुलर अपना जो तालुख है लेंड और वो बढ़ता जा रहा था ठीक है कुछ जो तालुखदार थे बड़े उनके पास तो ट्वैल थाउजन के आसपास एप्रॉक्सीमेट सोल्जर्स हुआ करते थे हैं एड इवन दैस्मालर वन हैड़ अबाव टूएंड़ और जो छोटे होते थे उनके पास पर टूएंड उनकी पावर को वो सहनी कर पा रहे थे इस वज़े से उन्होंने जब नवाब साब को अनेक्सेशन किया अवद को अनेक्सेशन किया उन्होंने तो उन्होंने साथ में ही इन तालुखदार को भी डिसार्म कर दिया और उनके फोड को डिश्ट्रॉय वगेरा कर दिया विटि जैसे ही उनोहें बूस्तियर अपनीं। निखिए के नाम से जना जाता है। यानि कि यहां पे नवाब साफ के जाने के बाद में बहुत सारे चिंग्जिस किये गए जो तालुगदार होते थे जो एक रिस्पेक्टिफल परसन था उसके पास में पावर वगेरा थी अग्रेजों को इस पावर उनके सामने सर उठावत उनको पसंद नहीं था अब जो ता तालुगदार स्वासाइटी में थे उस सिस्टम को इन लोगों ने खतम कर दिया ठीक है पहले यह क्या अंग्रेजों ने कहा तालुगदार को कि आप सिर्फ बीचो लिया हो यानि कि आपकी रिस्पॉंसिबिलिटी है रेंड रेमेनू करने की और उसको आगे पहुंचाने क इसके रावा आप कुछ भी नहीं हो जबकि आपने अपने आपको बहुत कुछ और बना लिया इस वज़े से कई जो थे तालुगदार उन्हों ने तो बहुत सारी जो जमीन थी उस पे भी कपज़ा कर लिया था जिसको अंग्रेज लोग भी सही नहीं मानते थे कि तुम लोगों ने फ्रॉड करके और पाकत के बलपर ये सब्दा अपनी हासिल करी है जो समरी सेटलमेंट था इसकी वज़े से इसमें लिखा वा था कि जितनी जंदी हो सके इन तालुगदार की जो पोजिशन है उसको खतम किया जया फिगर्स बताते हैं कि प्री प्रिटिस टाइम में जाने कि अंग्रेजों से पहले का जो टाइम था उसमें तालुगदार के पास में 67 परसेंट जो आवद में जो विलेज थे उनके उपर उनका कमचा था ठीक है इन आवद बाइदा समरी सेटलमेंट इस समरी सेटलमेंट लागू होने के बाद में अब जो उनका आवद के जो विलेज थे वो 38 परसेंट पर आवे तालुगदार होदा साउदन आवद वार्दा हार्टेश्ट हेट साउदन आवद जो था उसके जो तालुगदार थे वो तो और भी जादा एफेक्टेड हुए इस सिस्टम से और इसे कईयों के पास तो आदे से ज़्यादा देन हाफ और टॉटर नमब दो विलेज देयर प्रेशली है जो आदे से ज़्याद गावं पर जिनका कब जाता हो सारा जाता रहा बिटिश लैंड रेविनी ऑफिशर गलीव बाय रिमूविंग तालुदार बिटिश लैंड रे कर देंगे तो इसकी वज़े से जो फाल्मर्स है उसको भी इजी फी होगा और जो टैक्स का वज़न जो फाल्मर्स के उपर पढ़ रहा है वो भी कम हो जाएगा साथ की साथ में ही लैंड रेविनी जो कलेक्शन है वो भी जादा पहुंचे क्योंकि उनका कही नहीं मानना थ जाएगा था कि यह ज़्यादारों से ज्यादा लैंड कलेक्शन कर रहे हैं और ऊपर कांप पहुंचा थे तरो टालूविं थे अपन इंवी जो हटाके तालूदार को हटाके अपन डारेक्ट जो है लैंड ड्रेविन एन वो इसके जो असली मालिक है उसके साथ में अपन कर लेकिन ये वास्ता में लागू नहीं हो पाया है रंग से काम नहीं कर पाया क्योंकि लेंड रेविन्य फ्लो फोर देश्ट इंक्रीज बट हाला कि जो लेंड रेविन्य जो कलेक्शन है वो तो बड़ा लेकिन बड़ बड़न और पीजन दिड नोट दिखलाएं जो करों का जो टैक्स का जो वजन था बड़न था वो फार्मर के उपर से नहीं हटा क्योंकि ओफिशल शून फाउंड देट लार्ज इडिय फावाद वर एक्चली है विल्ली ओवर एसिस्ट मतला ओफिशल को पता चल गया कि जो टैक्स की जो रेट है वो ओर रेड़ी इतनी बड़ा चड़ा कर लिखी गई हैं बताई गई हैं या दी जाती हैं जो की आसानी से किसां को फुल्फिल नहीं कर सकता दा इंक्रीज ओफ रेविन्यु डिमांड इन सम प्लेसे और कहीं कहीं पे तो रेविन्यु गी डिमांड थी यह ठर्टी टू सेवन्टी पर्षेंट होती थी थास ना इता तालुदार और पीजंट है एनी डीजन टूब हैपी इस वजह से ना पावर बढ़ जाए लेकिन अगरे उनको हटा दिया तो वह भी खुश नहीं हुए फार्मर्स जो हैं वह भी इसले खुश नहीं हुए क्योंकि उन्हें तालुदार सिस्टम को तो हटा दिया लेकिन जो लेंड रेविन्यू टेक्स जो थे जो परसंटेज थी वह डिक्लाइ जिस वफादार मतलब यह जो कुछ फार्मर्स वगेरा थे यह तालुदार के साथ में लॉयर थे उनके सारक्षम में यह लोग काम कर रहे थे जब से तालुदार सिस्टम हटाये गया फिर यह सिस्टम खड़ा हो गया प्रिटिश टाइम से पहले क्या होता था जो तालुदार वगेरा होते थे यह किसान की यह कुछ कुरूर भी होते थे कुछ पावर को इस्तमाल करते थे जब की जो कुछ जो तालुगदार है वो दयालो किसम के भी होते थे बुराय समय में इन फारमर्स की वो हेल्प करते थे फसल खराब हो जाती थी तो उनको कुछ रिलेक्शेशंस देते थे अब दर तालुकदार system disturbed हो गया तो फार्मर्स थे वह भी कहीन के इंडर ले थे कि इस नए सिच्टम में उनके साथ में बुरा नहीं हो जाए कोई भी नया festival आता था तो यह तालुकदार जो हैं अपने फार्मर्स को पैसा वगयरा भी देते थे अब नियाज सिस्टम आ गया तालुगदार है नहीं अभी सोच रहे हैं फार्मर्स के अब हमारे बुरी समय के अंदर कौन हमको सपोर्ट करेगा इन डिम और्ला डालुगदार मनातीर मनाती अबिरी नहीं अवितरल्नीच विते घृँर्म सपोर्ट करने वले होते थे But many of them also appear to be generous father figure. They accepted a variety of dues from the present but were often considered in time of need. काफी सारा वो टेक्स लगान करेक्टर पे थे लेकिन बुरे वक्त में उनकी मदद भी करते थे. Now under the British, the present was directly exposed to over-assistment of revenue and inflexible method of collection. There was no longer any guarantee that in time of hardship or profailure, the revenue demand of the state would be reduced. अब किसाने सोच लेते, जब बुरा समय आएगा, तो हमारी help कौन करेगा? क्या यह हमारी टेक्स revenue system उसको कम कर देंगे बुरे समय में? Okay. Or collection postponed, or that in time of activities, the person would get the loan and support that the तालुदार had earlier provided. हमको एसे में में नए जो festival वगे राएंगे, तो हमारी help कौन करेगा? In area like a world was resistant during 1857 was intense and long lasting. इसी वज़े से 1857 को जो revolt हुआ था, आवद में बहुत लंबे time तक चला था. क्योंकि अब जो अपोस कर रहे थे, बिटिस रूर का, इसमें तालुदार और पीजेंट डोनों मिलकर काम कर रहे थे. मैनी जो तालुदार थे, कई सारे तालुदार थे, वो अभी भी नवाब के पड़ती लॉयल बने वे थे. और नोने बेगम हजरत महल के साथ में कोलॉबरेशन कर लिया था और उनके साथ में लड़ रहे थे और उनके लड़ाई उनके बेगम हजरत महल की युद में हारने के बाद भी उनके साथ में खड़े रहे थे अच्छा और कई कुछ वजह से जो सैनिक हैं वो भी अंग्रेजियों से नाराज थे क्योंकि वो भी मौस्ट जो भी सैनिक होते थे या दिक्तर जो सैनिक जो थे यह गाउं से आये गए थे और आवद के गाउं से इनको रिक्रूट किया गया था अब जैसे फार्मर अंग्रेजियों की वज़े से परेशान थे उसी तरह से जो सैनिक वगेरा हैं यह भी अंग्रेजियों से कहीं नहीं परेशान थे क्योंकि वो कई सारी कंप्लेंट करते थे एक तो उनको बहुती कम पेमेंट दिया जाता था और जल्दी से इनको छुटी वगेरा भी नहीं दियाती थी बाइदा 1850 देर वार अदर रीजन फोर देर 1850 के बाद में और भी कई सारे रीजन थे जो खुल कर सामने आए थे दा रिलेशन्शिप अफ दा इस बॉइ विद देर सुपीरियर वाइड आफिसर जो वाइड आफिसर के साथ में जो इनके रिलेशन्स थे वो टाइम पीरिड 1857 के टाइम पीरिड के आसपास में चेंज हो गए थे पहले क्या करते थे जो बिटी सर्स वागेरा थे वो इंडियन के साथ में मिक्स अफ होने की सौशते थे 1850 के पास पास में ठीक है उनके साथ में मिक्स अफ होने की सौशते थे उनके कल्चर को समझते थे उनके साथ में खुस्ती वागेरा करते थे शिकार में उनके साथ आते थे, मतलब कि वो अंग्रेज ऐसा इंडियन को दिखाते नहीं थे कि वो सुपीरियर है, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीखता गया, अंग्रेज अपने आपको सुपीरियर दिखाने लगे, छोटी-छोटी बातों पर वो इंडियन सोल्जर को फीजिक करनिया भी करते थे, जिसकी वज़े से इन जो सोल्जर से हैं वो बिटी सर से नाखुश हो गए थे, चेंजिस इन दरीयर पॉसिट, इन दर 18-20 वाइट ओफिसर मेड, इट अपॉइंट तो मेंटें फ्रेंडी रिलेशन्शिक विदा स्कॉर्ण, पहले फ्रेंडी रिलेशन इन दर ने भी बोने लग जाते थे, उनके फैंड, कस्टम रिती रिवाजों से वो परीचित हो गए थे, दा ओफिसर वा डिसिप्लेरी एंड फादर फिगर रोल इंटू वो उस टाइंग में जो ऑफिसर थे, वो कड़क भी होते थे, साथ साथ बे फादर फिगर, मतलब की इसे फादर का काम होता है, बचों को डाटते भी हैं, बचों को प्यार भी करते हैं, इस प्रकार का इनका रिवेशन था बहुत पहले, लेकिन अब ये चेंज हो गया था, जिसकी वज़े से इंडियन सोलजर्स को ये पसंद नहीं था, In 1814, they began to change, the officer developed a sense of superiority and started treating the spy as their racial inferior, वो इनको racial, color के according inferior समझते थे, इनके साथ में बुरा वरता करते थे, अब्यूस करते थे, physical violence, जो इनके साथ छोड़ शोड़ी बातों पे इनको करते थे, इस वज़े से spy और officer के बीज में, जो distance है वो बन गया था, जब जो पहले विश्वास था एक दूसरे के परती, अब ये एक दूसरे को संधे की द्रस्टी से देखने रखेंगे, देख, इस पोई और Greece के कार्टी रेज, और जो ग्रीस वाला जो कार्टी रेज आए था, काउवर्पिग वाला, इसकी वज़े से, भी ये soldier जो है, उनस ना कुछ थे, ट्रश्टवानी प्लेस बाइश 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 का टिरेज वायर, एक लासिकल एग्समपल अफ देस, जी कुछ उनकी से भी को सिर्ट ऑइश बाइश बाइश हैं के अल्स प्लेसी आवक नीए आवद हैं और plantation माना जाता था उनको nursery माना जाता था उनको The large majority of the spoil of the Bengal army were recruited from the village of Avada. Bengal में जितने भी soldiers recruited किये गए थे उसमें से mostly कौन से थे mostly वो आपके अवद से लिये गए थे The large majority of the spoil of the Bengal army were recruited from the village of Avada and East Chambhu तर पर दे Many of them were Brahmins इसमें से कई सारे Brahmins थे अब परकाष्ट माना जाता था कि कि इस वज़े से question आ सकता है अब अद्वाज in fact called the nursery of the Bengal army कि कौन किस के लिए, किस state के लिए use होए तब अब अवद को मार कर दे The changes that the family of the spoil saw around them और जो भी changes हो रहे थे spoil के life से related उनके family वगेरा इस चीज़ को देख रही थी the treat they perceive are quickly transmitted और यह है जो डर्ब है यह है जो spoil के जो quarters वगेरा है उनमें यह देखा जाता था The changes that the families of the spoil saw around them and the treat they perceive were quickly transmitted to the spoil like intend the fear of the spoil about the new carterate, their grievances about leave एक तो जैसे बताया भी आपको उनकी काटी रेज को लेके उनकी डर्ब थाए साथ की साथ में ही और भी कई सारी शिकायते थी और यह शिकायते उनके misbehavior और racial abuse को लेकर थी white officer जो थे communicated back to the village अच्छा इसके साथ साथ में एक चीज़ और आ गई तो जितने की स्पॉई होते थे मौसमी का होते थे रूनर फैमेली के साथ में related होते थे जब कभी भी सैनिक अंग्रेजों के खिलाब विद्रो कर देता था या उनके सामने खड़ा हो जाता था तब वो सैनिक सोलजर जो है अपने relatives को अपने village से बुला लिया करते थे और अपनी majority को शोर करते थे उनको डराने की धंकाने की कोशिश भी करते थे दा लिंक बिट्मिन दा स्पॉई और रूलर वर्ल हैं important implication in the course of the uprising when the स्पॉई defined their superior officer and took up arm they were joined very swiftly by their प्रेथनन in the village everywhere peace and power into हर जगें से जो किसान है वो टां में आ जाता था soldier को join करता था and the ordinary people of the town in collectively act of favor इस वज़े से जो ordinary people था वो भी टेजी से इनके साथ में जुड़ गया चलते हैं what the rebel wanted अब जो rebels वगेरा थे जिन्होंने विद्रो किया था यह क्या जा इनकी क्या इच्छा थी आप इस बार में historians से इनको जादा नहीं मालूम जो historians आपने कई बार बताया historians जो कुछ भी बताते हैं वो return resources होते हैं उनके basis पे बताते हैं और यह return record जो होते हैं resource जो होते हैं वो उनको books वगेरा में, documents वगेरा में मिलते हैं तो जो कुछ भी historians को पता चला है वो people's के one-sided का पता चला है यानि कि अंग्रेज अधिकारी इस rebels के बारे में क्या सोचते थे वो ordinary people के बारे में क्या सोचते थे तो उन्होंने सिरब वो ही लिखा है साथ की साथ में ही जो अंग्रेज अधिकारी के जो clerk वगेर होते थे उन्होंने ही जो documents लिखे हैं वो documents भी उनको पढ़ते वाकि इत्यान दिया जाता है कि उनकी क्या सोच हो की जैसी सोच होती है आदमी की वो वैसा ही लिखता है लेकिन फिर भी हमको rebels के दूसरे साइट के बारे में कुछ है जो इस्तिहार notifications वगेरा जो है जो उन्होंने कभी कहीं wall पे ही चिपकाए थे और वो किसी book में लिख दिये गए हैं तो उससे ही पता चलता है कि जो rebellions है वो क्या चाहते हैं हाला कि जो rebellions जो थे वो बिटी सर्स के दौगेंस थे ही साथ के साथ में ही जो बिटी सर्स से related कोई भी जो चीज थी उससे भी उसको भी वो पोस करते थे जैसे जो rich person होते थे society में वो कहीं न कहीं बिटी सर्स के साथ में जुड़े होते थे जब rebellions आते थे महाँ पे लूट मार करते थे प्रेंडर वगेरा करते थे तो वो इन rich person को भी target करते थे उनके भाई खाते वगेरा जला दिया करते थे उनको publicly insert वगेरा भी वो लोग करते थे आज वैज विक्टॉरी विक्टॉरी अंग्रेजयों रूफरों को लिखाए कि हमने अंग्रेजा विचेता क्रव में लिखाए कि हम यहदं को काफ़ी सारी कठनाई वी अपर क्शनोति ya'm एब घरी हमने ऑज हो घरोजन हो लोगी थे हमने यहरो की तर्हें काम किया दे डिसमिस्ट रिबेलेजेबर वो जो रिबेलियंस थे उनको अनग्रेटफूल एंड बार्बरिक पीपल वो इन लोगों को जुंड कि एसान फरामोस हैं ये लोग इंडियंस ठीक है और बार्बरिक हैं क्योंकि अंग्रेजों के सामने भारतियों ने बहुत सारी व इन इंडियंस पीपल के साथ में रिबेलियंस के साथ में तो हमारा यह जो दमन था रिप्रेशन था वो इसलिए था कि हम उनकी आवाज को दबा देना चाहते हैं जो भी वो कुछ चाहते हाले कि कुछ रिबेलियंस को मदद मिलकी या रिबेलियंस थे वो अपनी बात को रखने में सफलता मिल गई हैं लोगों को इन में से जो रिबेलियंस थे इन में से पढ़ना लिखना नहीं आथा था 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 फिर फिर भी हमको उनकी जो घोषना है और जो उनकी इस्तिहार वगेरा है वो हमको मिले हैं जो कि उन्होंने ordinary people के लिए लिखे गए थे बताए गए थे कि हम यह है चाहते हैं इसलिए आप लोग हमको हमारा अपना support दो जो कुछ भी उन्होंने लिखा है उसको हमें मानना पड़ता है या हम उसको वन साइड़ लेका चलते हैं जैसे अंग्रेज़ों अपने आपको विजिए आपको जाते हैं जो कुछ उजह करेगा पां इंडियन्स को उन्होंने इसान फरामोट केमा ओंडिया लागू कि लिए जैसे जो लॉड विलियम बैटिक थे विउन्होंने अपने रिलिजियस किये थे सती को बैन कर कर दिया था वेस्टन एड्यूकेशन सिस्टम लागू कर दिया गया था तो था तो रिफॉम्स लेकिन वो इसको गहाग समझ गया था कि वाइल इस सौर्सेज रिवल दा माइंड ऑफ ऑफिस्यल दे टैल एस वहरी लिटिल अबाउट वॉर्ट था इस वजह से उन्होंने जो अपने जो रिविलियंस थी वो क्या चाहते थे उसके बारे में उन्होंने बहुत ही कम लिखा है अच्छा आप जो यह रिविल हुआ था यह इसमें विजन ऑफ यूलिटी मतलब की एक तक कूप शो किया जा रहा था यानि दिखाना चाहरे थे कि हम हिंदू मुस्तिम या दूसरी जो अगर कास्ट है उनके खुद के अलग जगड़े हो सकते हैं लेकिंग जब यह हाला कि अंग्रेज जो थे यूरोपियां जो थे इन्होंने इस यूनिटी को तोड़ने की बहुत सारी कोशिश की लेकिन फिर भी वो सक्सेस नहीं हुए ठीक है अच्छा और जो कोई भी यह प्रोक्लेमेशन करते थे घोशनाय करते थे तो ध्यान रगते थे कि पीपल की ज कुल से पहले जो इंडियन्स हैं वो कैसे रहते थे इंडियन्स ने इस सोसाइटी के लिए इस कंट्रे के लिए क्या क्या किया है कि यह जो है जो भी प्रोक्लेमेशन करते थे वो सोसाइटी के सभी पीपल्स को इक्रूड करके करते थे आपने भी कभी कोई भी पॉलिटिकल सुनाओ के समुदित भी चुनाओ आने वाले हैं वहरूर घंदर मुंसिपल मुंसिपल ठीके एलेक्शन आने वाले हैं अगर सेक्टेमबर में यह देको कब होते हैं ठीक हैं और अब कभी आपने एंपिय में लेकाई एलेक्शन देखा हो तो उसमें लीडर्स यह कहते हैं कि हम 36 विराध दिलियूं काम को सपोर्ट हैं माना जाता है कि भेरूर सोसाइटी में यह आसपास की सोसाइटी जो होती है इसमें 36 टाइब्स की रिलीजियस पर्सन होते हैं जैसे ब्रामन हो गया गुपताज हो गए यादा हो गए जाट चोदरी वगेरा इस तरीके से 36 विराध दिलिया जाता है कि हम 36 विराध दिलियों के हमको सपोर्ट है तो The rebel proclamation in 1857 repeatedly appealed to all the section of the society, repeat करते रहते थे पूरी सोसाइटी के लिए किसी particular person के लिए नहीं कहते थे कि हमार को सिर्फ मुस्लिम से काम है या मुझे सिर्फ हिंदू का सपोर्ट चीए ऐसा नहीं था Irrespective of their caste and creed और वो कोई भी जाती औरस था के उपर नहीं कहते थे सभी को साथ देखे चलते Many of the proclamations were issued by a Muslim prince or in their names but even these took care to address the sentiments of the Hindu कोई भी घोशनाई की जाती थी तो Muslim prince के नाम से की जाती थी क्योंकि मैंने आपके बताया कि जब 1857 को revolt हो था 10th में को वो जो rebellion थे वो Delhi पहुंचे और बहादूर साज अफार को कहा कि भाई आप हमको support दे तो हमको आपकी blessing अगेरा तो अब blessing lady मैंने का था वो nominal king थे कोई power नहीं थी rebellion जो थे खुद अपमीचा के according कर रहे थी लेकिन फिर भी order निकालते वाक्त वो particular इनका जो नेम वगेरा है वो ही यूज कर रहे था और कोई भी कोशना की जाती थी तो ध्यान रखा जाता था कि हिंदू कहीं उससे आहात वगेरा नहीं हो जाए क्योंकि मुल डर था कि अगर हिंदू नाराज हो गए तो वो इस national movement से अपना हाथ खैंच लेंगे लडाई को यह लेकर चल रहे थे कि इस लडाई में हिंदू और मुस्लिम दोनों को लॉस और गें साथ साथ होगा यानि को इस लडाई से फाइदा भी होगा नुकसान इसलिए कि जान वगेरा जा सकती है फाइदा इसलिए कि दोनों independent statement दोनों साथ से लेंगे जो इस्तिहार में यानि कि इस notification में उस advertisement में प्री बिटिस्ट का जो टाइम था यानि कि अंग्रेजों से पहले का जो टाइम था उसमें हिंदू-मुस्लिम की जो unity थी उसको बताया जाता था ग्लॉरिफाइड किया जाता था कि कैसे different community Mughal Emperor के शासनकाल में साथ साथ है जी हाला कि ऐसे बहुत ही कम एक्सामपल है जब मुस्लिम्स ने हिंदू के उपर प्री बिटिस टाइम में कुछ सपोर्ट किया हूँ मौस्लि दमानी काते थे हैं हिंदू को दवा के सब्दे थे लेकिन फिर भी बिलियन्स ने ये नहीं तस्वीर पेश्ट है जो कुछ भी प्रोक्लेमेशन घोष्णाएं की जाती थी उन घोष्णाव में बात लिखी जाती थी कि ये जो आपके महादुर्शा है ये है सभी से अपील करते हैं मौम्मथ से भी अपील करते हैं और महावीर से भी अपील करते हैं कि भीया हूआ आएं और इसमें पना सपोर्ट वग़्रा दे हाना कि कुछ ऐसे एक्जामपल्स भी मिलते हैं कि इस 1857 के रिवॉल्ट में से पहले या बार में बिटी साथ ने कुछ कोशी से की ताकि वो हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी या उसको खतम कर पाए लेकिन वो इसमें सक्सेस नहीं हुए और यहां तक की भी समझ भाता है कि इनोंने 50,000 जो रूपीज हैं उस टूरेशन में खर्च किये थे ताकि यूनिटी है वो खतम हो सके लेकिन वो फेल हो गए थे बिटिज अटेंब तो क्रेट सच डिवीजन कोशिश करी थी नांपिस रोगा डिवाइड एंड रूल कभी मत भूल इन बरेली इन वैश्टन उत्तरप्रदेश इन दिसंपर 1857 बिटिश इस्पैंड रूपीज फिफ्टी थाउजन मतलब की 1857 के रिवोर्ड के बाद में इनोंने किया गया था कि हिंदू मुस्तिं को एक दूसरे के साथ में लड़ा जिए इस्पैंड फिफ्टी थाउजन त कि गई है 25 अगस्त 1857 को ये एक बार पढ़ लेना इसमें जादा कुछ नहीं है इसमें ये बताया गया है कि हिंदू मुस्लिम एक दूसरे के सपोर्टर हैं और इन दोनों को ही अंगरेजों के अगेंस्ट लड़ना चीए और जो भी वैल्दी परसन है उनको सपोर्ट करना इसमें से कुछ आता भी नहीं है अब अगेंस्ट दा सिंबल ऑफ ऑप्रेशन जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि वह उन सभी लोगों के अगेंस्ट थे जो अंगरेजों के सपोर्टर थे अब इसको और देख लेते हैं इसमें सब्सक्राइब करना अपन को कुछ भी हो इस फिरंगी राज जो है इसको खताम करके ही अपन लोगाओ दम लेंगे लिए जबरन मनमाने तरीके से अनक्षेशन किया अनक्षेशन दा छीदना जैसे आवद को बिटिश रूल के अंदर मिला लिया गया और किस तरीके से इनोंने डिफरेंट ट्राइब की ट्रीटेज मदब समझोते किये थे लेकिन उन सभी समझोतों को इन्वने तोड़ दिया था, the British, the rebel, they condemned the British for the annexation, they had carried out and the treaties they had broken, उन सभी बातों कि इन्होंने गहर निंदा करी, the British, the rebel leader said, could not be trusted, Rebellionist ने कहा कि British होस्तों पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, what and are the people watch how British land revenue settlement, इन्होंने British land revenue settlement के जरी बताया कि कैसे इन्होंने landholders को बड़ा हो या छोटा हो बे दखल कर दिया गया, कैसे foreign commerce ने, यानि कि विदेशी वैपार ने, कैसे आर्टीशन, जो वीवर्स वगेरा हैं, उनके जो profession था, उनके जो धन्दा था, उसको कैसे खतम कर दिया है, Every expert of British rule was attacked, मैंने का, अब हमको British rule को हर तरीके से अटेक करना है, फिरंगी जो है, ये हमको हर तरीके से बरबात कर देना चाहते हैं, हमारी life style है, उसको इन्होंगों ने change कर दिया, डेवेल चाहते थे, कि जो हमारा पहला जो समा सोसाइटी थी, उसको वापा से establish किया जा सकें, इन प्रोक्लेमेशन में, इन गोष्णाव में, जो की बना मोटिफिकेशन था, जो इन्होंने आखबार बगेरा में, यहादा हैं, इन्दिवार बगेरा पे चिपका की बनाने की इनोंने कोशिश की गई, काफी सारे रूमर्स वगेरा फैलाएगे, पीपल्स को अपनी तरफ करने के लिए, रिवल्स ने बताया, कि हिंदो उसने ब्यूनिटी को यह लोग खतम करना चाहते हैं, और कैसे यह काम करते हैं, प्यूपिल वर आज को कम तोगेदर इनोंने कहा है कि आप सभी को एक जुट होना चाहिए, एक साथ मिलकर अपन को इनको खतम करेंगे, अपनी लाइवली हुड, अपने रोजगार को बचाएंगे, अपना विश्वास, अपना सम्मान, अपनी अगेंटिटी इन सब के लिए अपन लड़ेंगे और इसी को इनो अपने ग्रेटर पब्लिक गुड कहा, ध्यान रखना ये सवसाइटी के लिए पन लड़ाई लड़ेंगे, समाज के लिए लड़ाई लड़ेंगे, as noted earlier in many places, the rebel against the British widened into an attack on those who were seen as alliance of British or local oppressor, पहले बता दिया, बेटे सब के सासा को जो भी खड़े थे, उन सभी को उन्होंने निशाना बनाया, often the rebel deliberately show to the humanity, the elite of city, जो city के जो बड़े उच्छवर होते थे, in the village, उन्होंने उनके account books को जला दिया, moneylenders के घर को loot part करी, they reflect and attempt to overturn traditional here, he rebel against all oppressor, it prevent a glimpse of an alternative vision, ये वापस आमनतवादी ववस्ता जो थी, उसको लागू करना चाहते थे, such vision are not articulated in the proclamation, be sure to unify all social group in the fight against फिरंगीराज, ये सभी को वापस से एक जुट करना चाहते थे, the search for alternative power, अब जब rebellions ने हर जने कभजा कर लिया था, तब इन्होंने वापस पूरी वो ही system लागू किया, जो British rule से पहले था, तो इन्होंने वापस आर्मी को recruit किया, administration set up किया, जैसे court चलती थी, जैसे rules regulation चलते थे, जैसे land revenue system चलता था, उन सारी चीज़ों को इन्होंने वापस से implement किया, once British rule had collapsed, the rebel in place like Delhi, Lucknow and Kanpur tried to establish some kind of structure of authority, नोने structure खड़ा किया, प्रशाशन बनाया, administration बनाया, this way of course short life, but the attempt show, वालगी short time के लिए ही चला था, लेकिन the attempt show, the rebel leadership, लेकिन इसने ये बता दिया था, कि जो rebellions है, वो कैसे leadership जो है वापस, जो pre-British जो world था, 18th century में उसको establish करना चाहते थे, leaders went back to the culture of the court, जो court का जो culture था, रीती रिवास थी, उसको उनो set up करना चाहते थे, appointments were made to various posts, different posts के लिए appointments किये गए, arrangement किया गया, कि भी कैसे land revenue collection किया जाए, कैसे crops को payment किया जाए, order issue to stop loot and pender, order निकाले गए, कि वह जो loot part की जा रही है, आप उन्होंट पार्ट को खतम करें, side by side plans were made to fight battle, और साथ की साथ में, HBTSS के साथ में लडने के तोर तरीके सीखे जाएं, chains of command laid down in the army, different type की commands issue की गए आर्मी में, in all this the rebel hark back to the 18th century Mughal world, Mughal world वाला establish करना चाते थे, a world that become a symbol of all that had been lost, जो की सब कुछ खतम होगया था, उसको establish करना चाते थे, administrative structure act established by the rebel were primarily aimed at meeting the demand of war, however in most cases these structure could not survive the British onslaught, हालंकि सारा system बनाया, लेकिन ये सारा system जो है British के प्रहार से बच नहीं पाया, बाट इन दावाद, लेकिन जो आवद में, आवद में जो resistance चला था, वो काफी, लंबा तक चला था, बहुत लंबा चला था, लखनाव court and hierarchy of the command were in place as late as the last month of 1857 and the early part of 1858, या 57 के end था, या 1858 के time period था की जो विरोध वगेरा है वो चला था, बेटा आप बाकी topic रहे गे, यह अपना early next में complete कर देंगे, ओके, bye, see you soon.